हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nivya भुवन है और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे channel being banker with Nivya में। अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और साथ ही लाइक बटन प्रेस कर देना ताकि और वीडियोस आपके टाइमली आपको मिलते रहे। ओके, सो आज मेरा टॉपिक है Coded Inequality. Inequality एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के लिए, जहां पर से आप easily 4 to 5 marks achieve कर सकते हो एग्जाम में, अगर आपके अप्रोच सही हुए और आपके बेसिक्स बिल्कुल क्लियर होंगे तो। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। स्टार्ट करने के पहले मैं आपको अपने बारे में बता दूँ, मैं Unacademy पे एडुकेटर हूँ। आप मुझे Unacademy पे सर्च कर सकते हो, बैंक कैटेगरी में मैं पढ़ाती हूँ। मेरे बहुत सारे स्पेशल क्लासेस और प्लस क्लासेस भी चल रहे हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हो Unacademy. ओके, तो अगर क्लास में स्टार्ट करूँ सबसे पहले तो बेसिक से स्टार्ट करूँगी और आप लोगों को सबसे पहले सिंबल्स बताना बहुत ज़रूरी है। तो Inequality में हमारे पास 5 मेन सिंबल्स होते हैं। 5 सिंबल्स हैं हमारे, greater than, smaller than and is equals to. Now greater than से एक और सिंबल निकलता है ग्रेटर देन और इक्वल टू, स्मॉलर देन से निकलता है स्मॉलर देन और इक्वल टू, राइट। सो ये हमारे मेन 5 सिंबल्स हैं जो आपको पता होना बहुत ज़रूरी है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। और जब भी, भी अगर आप इज इक्वल्स टू में एक लाइन देखो क्रॉस किया हुआ, तो उसे हम लोग बोलते हैं not equal to. Is equals to नहीं है, इज इक्वल्स टू का नहीं है का मतलब या तो वो ग्रेटर होगा या तो वो स्मॉलर होगा। इसकी एक अलग ही कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में मैं आप लोगों को बाद में समझाऊंगी। तो अगर आगे चलें तो इसके लिए सिंबल्स के लिए आप इजीली कैसे याद रख सकते हो, सिंबल्स का ट्रिक क्या है। तो सिंबल्स का ट्रिक है कि आप देखो जो भी सिम-, सिंबल, चाहे वो सिंगल सिंबल हो, एक सिंबल हो या डबल वाला सिंबल हो, अगर आपका ये दोनों सिंबल ईस्ट के तरफ फेस कर रहा है तो आप इसे एक कैटेगरी में रखोगे, मतलब आप इसे एक फैमिली बनाओगे। और अगर आपका कोई सिंबल सिंगल हो या डबल सिंबल हो, अगर ये दोनों वेस्ट के तरफ देख रहा है तो आप इसे दूसरे कैटेगरी में डालोगे, इसका मतलब है सेकंड वाली फैमिली में डालोगे। तो ये आपको, अ, डिसाइड करेगा आपका डायरेक्शन, कौन से डायरेक्शन में कौन सा सिंबल देख रहा है। और इज इक्वल्स टू दोनों में ही कॉमन है, तो ये याद रखना, सिंगल और डबल जो भी जिसका डायरेक्शन ईस्ट के तरफ होगा एक साथ डालोगे, सिंगल और डबल जिसका, अ, जिसका फेस, जिसका पॉइंट आपका वेस्ट के तरफ होगा उसे आप एक कैटेगरी में डालोगे। नाउ आगे क्या है, आगे नॉर्मली हमारे घरों में क्या होता है, हमारे घरों में जो पापा होते हैं वो हेड ऑफ द फैमिली होते हैं, father is the head of the family. पापा अगर नहीं होते हैं घर में तो डिसीज़न मम्मी लेती है, और अगर मम्मी भी नहीं है घर में तो डिसीज़न हम लोग लेते हैं।
राइट। सो ये याद रखना, जब भी, भी अगर आपको, अ, डबल और सिंगल दोनों ही सिंबल दिखे तो सिंगल सिंबल हमारी प्रायोरिटी होगी, क्योंकि सिंगल सिंबल हमारे पापा हैं और वो हेड ऑफ द फैमिली होते हैं, किसी भी फैमिली के हो, चाहे वो सिंगल सिंबल ईस्ट के तरफ देख रहा हो, चाहे वो सिंगल सिंबल वेस्ट के तरफ देख रहा हो, आप हमेशा सिंगल सिंबल को प्रायोरिटी दोगे कंक्लूजन निकालने टाइम। नाउ इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या है जो आप लोग को याद रखना है? इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जो दो फैमिली मैंने बताया आप लोगों को, एक जो ईस्ट के तरफ फेस कर रहा है और दूसरा जो वेस्ट के तरफ फेस कर रहा है, इन दोनों फैमिली में झगड़ा है, इन दोनों फैमिली एक दूसरे से बात नहीं करती है। तो अगर इन दोनों फैमिली के मेंबर अगर एक साथ किसी क्वेश्चन में दिखें, कोई एक ईस्ट के तरफ देख रहा है और कोई एक वेस्ट के तरफ अगर साथ में आपको दिख रहा है कंक्लूज़न में, तो आप उसका कोई भी कंक्लूज़न नहीं निकाल सकते हो, उसका नो कंक्लूज़न होगा। नाउ देखो, यही मैं बता रही हूँ आप लोगों को। इस बारे में क्या है, एक आपका देख रहा है ईस्ट की तरफ, दूसरा देख रहा है वेस्ट, इसमें आप कोई भी कंक्लूज़न नहीं निकाल सकते हो, चाहे वो सिंगल ही क्यों ना हो। नाउ इसमें आपका सिंगल सिंबल है और डबल सिंबल है, ठीक है, लेकिन सिंगल मेरा देख रहा है ईस्ट के तरफ और डबल देख रहा है वेस्ट के तरफ, तो ये भी इसमें आपका कोई भी कंक्लूजन नहीं निकलेगा। नाउ अगेन इसमें वो देख रहा है वेस्ट एंड ये देख रहा है ईस्ट के तरफ, कोई भी कंक्लूजन नहीं। सेम एप्लीकेबल आप इसमें भी करोगे, कोई भी कंक्लूजन नहीं निकलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर बताऊं, स्टेटमेंट अगर आपका दिया है A greater than B, B is smaller than C, आप इसमें कोई भी कंक्लूजन नहीं निकाल सकते हो, क्योंकि एक स्टेटमेंट में एक सिंबल आपका ईस्ट देख रहा है और दूसरा सिंबल आपका वेस्ट के तरफ देख रहा है, दोनों अलग-अलग फैमिली के हैं, आप कंक्लूजन नहीं निकाल सकते हो। सेम एप्लीकेबल आप देख सकते हो सभी में हो, चाहे वो डबल डबल साथ हो, सिंगल सिंगल, या फिर डबल और सिंग-, अ, सिंगल दोनों साथ में होंगे और दोनों का डायरेक्शन अगर अलग होगा, आप कोई भी कंक्लूजन नहीं निकाल सकते हो ऐसे केसेस में। नाउ ट्रिक्स क्या है सॉल्व करने की, जैसे मैंने आपको बताया, क्योंकि father head of the family होते हैं और फादर का मतलब है हमारा सिंगल सिंबल, तो जहाँ पे भी आपको सिंगल सिंबल दिखेगा और जो डायरेक्शन दिखेगा, लाइक यहाँ पे सिंगल सिंबल तो हो गया, डायरेक्शन क्या है ईस्ट के तरफ पॉइंटेड, तो ईस्ट के तरफ ये मेरा पॉइंटेड, तो जब भी आपको कंक्लूजन में ये सिंगल, अ, सि-, सिंगल सिंबल किसी भी कंक्लूजन में दिखे, आप उसे सही कर दो, बस ये ये सिंगल सा, अ, सिंपल सा आपका ट्रिक। नाउ अगर मैं दूसरे वाले का बात करूं तो यहाँ पर आप देखोगे तो डबल वाला सिंबल भी है और सिंगल वाला सिंबल भी है, हमारे पास दोनों हैं, लेकिन क्योंकि मैंने बोला सिंगल हमारी प्रायोरिटी होगी हमेशा, तो अगर सिंगल है और कैसा सिंगल, जो कि आपका ईस्ट के तरफ फेस कर रहा है, तो जहाँ पे भी कंक्लूजन में आपको दिखे सिंगल सिंबल ईस्ट के तरफ फेसिंग, आप उसे सही कर दोगे, डबल वाला नहीं जाएगा, डबल नहीं जाएगा। नाउ अगेन आप इसमें भी देखोगे सेम केस आपका एप्लीकेबल है। आगे चलें, अगर मेरे पास में सिंगल सिंबल है ही नहीं, पापा जो हमारे प्रायोरिटी थे वो है ही नहीं, हेड ऑफ द फैमिली नहीं है, तो मैंने बताया था आप लोगों को कि फिर हम मम्मी पे आएंगे। मम्मी का मतलब है आपका डबल वाला सिंबल। नाउ डबल सिंबल आप देख सकते हो यहाँ पे दोनों ही आपके डबल सिंबल हैं और दोनों का फेस किधर है, दोनों का फेस है आपका ईस्ट के साइड में। तो कोई भी आपको डाउट नहीं होना चाहिए, जहाँ पे भी आपको कंक्लूजन में डबल सिंबल दिखे और वो भी ईस्ट के तरफ फेसिंग, आप उसे सही कर दोगे बिना किसी सोच के। नाउ अगर दूसरे वाले का मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी आपके पास डबल सिंबल है, लेकिन एक आपका देख रहा है ईस्ट और दूसरा आपका देख रहा है वेस्ट, तो आप इसमें कोई कंक्लूजन नहीं निकालोगे क्योंकि अभी मैंने समझाया आप लोगों को। नाउ आगे अगर मैं चलूँ तो Coded Inequality, Coded Inequality समझने के लिए आप लोगों को सिंबल्स बिल्कुल क्लियर होने चाहिए माइंड में, तो ही आप इसे सॉल्व कर पाओगे, वरना नहीं कर पाओगे। तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें कुछ नहीं करना, बहुत इजी है। एक बस बॉक्स जैसा मैंने बनाया है आपकी स्क्रीन पे आप देख रहे हो, आप भी एक ऐसा बॉक्स बना लो। इस बॉक्स में आप लोग जो हमारे फाइव सिंबल्स हैं हमारे, आप बस वो सारे सिंबल बैठा दो। एक चीज़ बस ये याद रखना कि जो भी सिंबल दे रहे हो उसके साथ में उसी की ही पार्टनर दोगे। लाइक अगर जैसे मैंने फर्स्ट में सिम, सिंगल सिंबल दिया, सिंगल सिंबल वो वाला जिसका फेस ईस्ट के तरफ है, तो डबल भी मैं वही दूंगी जिसका फेस ईस्ट के तरफ होगा। नाउ नीचे अगर आ जाओ तो नीचे में सिंगल सिंबल दो जिसका फेस वेस्ट के तरफ हो और उसकी जो पार्टनर है डबल सिंबल और वो भी आपके वेस्ट फेसिंग, और बीच में दे दो इज इक्वल्स टू को। बस आपने सभी को पोजीशन दे दिया, ये याद रखना पोजीशन। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना, बस अगर आप इतना बॉक्स बना लो, एक मिनट, बहुत मुश्किल से एक मिनट लगेगा आपको। एक मिनट में अगर आपने ये बॉक्स बना लिया, उसके बाद आपके questions with in second solve होंगे। ना अभी क्या करना है, आपने आपने बॉक्स बना लिया, अभी बस क्वेश्चन पढ़ो और इस डायग्राम में पुट करो। क्या पुट करना है नाउ, डॉलर मतलब क्या है, डॉलर मतलब है P is greater और equal to. Now greater और इक्वल टू ये है मेरा, तो यहाँ पर मैंने इसके सामने में डॉलर का सिंबल दे दिया। नाउ उसके नीचे है मेरा at the rate. At the rate का मतलब क्या है, P is less than या इक्वल टू, तो लेस देन और इक्वल टू ये है, तो यहाँ पे मैंने एट द रेट दे दिया। नाउ थर्ड है हमारा कॉपीराइट। कॉपीराइट मतलब इज इक्वल्स टू, तो इज इक्वल्स टू के सामने में आप कॉपीराइट का सिंबल दे दो।
आगे आ जाओ एस्ट्रिक। एस्ट्रिक मतलब पी ग्रेटर है, तो एस्ट्रिक के सामने में आप ये सिंबल दे दो एस्ट्रिक। नाउ हैशटैग मतलब पी इज लेस देन, तो हैशटैग के सामने में मैंने हैशटैग दे दिया, लेस देन के सामने में मैंने हैशटैग दे दिया, करेक्ट। बस आपने ये डायग्राम बना लिया, अब आपका क्वेश्चन आराम से विद इन सेकेंड सॉल्व होगा। क्वेश्चन देखती हूँ मैं, दिखाती हूँ आप लोगों को क्वेश्चन कैसे करना है। ये देखो, ये डायग्राम आपका बन जाएगा जब आप सारे सिंबल्स के साथ में उसके डायरेक्शन, अ, कोडेड जो आपके दिए हैं क्वेश्चन आप डाल लोगे। उसके बाद क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना आपको। अभी आपको बस जो सिंबल जिसके सामने दिख रहा है वो वहाँ पे क्वेश्चन में पुट करो। क्या करूँ, डॉलर का साइन है मेरे पास यहाँ पे A dollar B. Now dollar का मतलब है मेरा ग्रेटर देन इक्वल टू, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। नाउ एस्ट्रिक, एस्ट्रिक का मतलब क्या है, एस्ट्रिक का मतलब है ग्रेटर देन लो, मैंने ग्रेटर देन का सिंबल डाला। इज इक्वल्स टू का मतलब था मेरा, सॉरी कॉपीराइट का मतलब था मेरा इज इक्वल्स टू, तो मैंने इज इक्वल्स टू दे दिया। बस question solve. Now A asterisk D, asterisk मतलब है कि आपका ए एस्ट्रिक मतलब सिंगल सिंबल डी और बी डॉलर, डॉलर मतलब डबल सिंबल डी। नाउ आप देखोगे अगर तो दोनों का ही डायरेक्शन सेम है, तो कोई आपको डाउट नहीं होना चाहिए, आपका कंक्लूजन कुछ तो निकलेगा ही। नाउ डबल बी है, सिंगल बी है, तो सिंगल हमारी प्रायोरिटी है जैसा मैंने बताया, तो ए और डी के बीच में आपका सिंगल प्रायोरिटी हो गया। लेकिन बी और डी का अगर मैं बात करूं, बी और डी, तो आप देखोगे सिंगल और, अ, इज इक्वल्स टू, तो ऑब्वियसली सिंगल प्रायोरिटी है ना हमारी, राइट। तो डबल तो नहीं आ सकता, तो ड-, डबल हमारा गलत हो गया, तो हमारा सिर्फ कंक्लूजन फर्स्ट करेक्ट होगा। तो ये था आज का मेरा Inequality का टॉपिक। आई होप आप लोगों को समझ में भी आया होगा। मैं इसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी आप लोगों को दूंगी सॉल्व करने टेलीग्राम पे, सो सभी लोग अटेम्प्ट करना और अपने डाउट्स क्लियर हुए हैं आपके डाउट या नहीं, और क्या डाउट है आपको सभी कुछ कमेंट सेक्शन में मेंशन करना, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो आपके अकॉर्डिंग ही बना सकूं। So thank you so much everyone, bye bye and take care.